Welcome friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ BSSC,BPSC और CSBC के एग्जामिनेशन डेट के संबंध में जो महत्वपूर्ण सूचना है उसको साझा करने वाला हूं। साथ ही जो तेरह दिसंबर को BSSC इंटर मेंस और ForestGaurd की बात चल रही है कि इसमें से कौन सा एग्जामिनेशन होगा, कौन सा नहीं होगा, या दोनों एग्जामिनेशन एक ही साथ होगा, जो उपायों की स्थिति बनी है आप लोग के दिमाग में, उसको तथ्यों के आधार पर आपके कन्फ्यूजन को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। और साथ ही ये बताऊँगा कि BSSC के स्टूडेंट को अगले जो बाकी बचे दिन में क्या करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। आज की सबसे पहली खबर आपको Bpsc के संबंध में है। Bpsc ने जो अपने पैंसठवीं मुख्य परीक्षा का शेड्यूल जारी किया था तो उसके टाइमिंग में आंशिक बदलाव किया गया है। जो एग्जामिनेशन पहले पच्चीस तारीख को दस बजे से शुरू होने वाले थे वो अब साढ़े नौ बजे से शुरू होंगे, तो आधा घंटा पहले हर एक एग्जामिनेशन को लिया गया है। तो यही आपको पूरे दिन का रहेगा क्योंकि उस दिन आपको दो एग्जामिनेशन होंगे। बाकी एग्जामिनेशन अपने तय शेड्यूल के आधार पर होगा और उसका जो टाइमिंग है वहाँ पर भी आप देख लीजिए क्या है टाइमिंग उसका। पहला एग्जामिनेशन आपको पच्चीस नवंबर को दो पाली में हो गया, साढ़े नौ से साढ़े बारह और दो से लेकर पाँच। और दूसरा एग्जामिनेशन जो होगा आपको छब्बीस नवंबर को एकल बैठक में ग्यारह से दो बजे तक होगा और तृतीय एग्जामिनेशन आपको अट्ठाईस नवंबर को आपको ग्यारह से दो बजे के बीच में होगा। तो ये आपको Bpsc का जो लेटेस्ट शेड्यूल है टाइमिंग में चेंज के साथ, तो वो है आपके सामने। अब जरा बात कर लेते हैं हम लोग BSSC के महत्वपूर्ण सूचनाओं के बारे में। देखिए, BSSC के द्वारा सहायक उर्दू अनुवादक की परीक्षा अब बीस के बजाय पच्चीस दिसंबर को आयोजित होगी। तो इसके संबंध में नोटिस है, सहायक उर्दू अनुवादक की परीक्षा बीस दिसंबर की जगह पच्चीस दिसंबर को आयोजित होगी। इसके बारे में आगे की सूचना के लिए अभ्यर्थियों को आयोग की वेबसाइट पर रेगुलर अपडेट करने की जो है सलाह दी गई है। साथ ही साथ BSSC द्वारा जो सत्ताईस दिसंबर को राजभाषा उर्दू सहायक की परीक्षा होने वाली थी उसको स्थगित कर दी गई है। इसकी सूचना आपको नए एग्जामिनेशन के बारे में, नए एग्जामिनेशन डेट के बारे में सूचना आपको बाद में दी जाएगी। इसके पीछे रीजन क्या है कि आपको सत्ताईस दिसंबर को सिक्सटी सिक्स Bpsc का जो पीटी होने वाला था, तो इसीलिए इसके जो है एग्जामिनेशन को आगे बढ़ा दिया गया, स्थगित कर दिया गया, जो BSSC का उर्दू अनुवादक सहायक वाला एग्जामिनेशन था वो। इसके अलावा BSSC ने आशुलिपिक की परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया, सोलह सौ पाँच अभ्यर्थी इसमें सफल हुए हैं। ड्राइवर का जो था रिजल्ट वो भी घोषित कर दिया गया साक्षात्कार के बाद फाइनल रिजल्ट। ड्राइवर वाले जो फाइनल रिजल्ट जारी किए गए हैं वो चार सौ छब्बीस अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। तो जितने भी कैंडिडेट इससे संबंधित है वो BSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए और वहाँ पर इस चारों नोटिस को देखिए यदि आप उससे संबंधित हैं तो। बात CSBC के कर लें तो CSBC ने चार ऑब्लिक दो हज़ार बीस यानी कि जो पद था आपको वनपाल, उसके लिए जो फॉर्म भराने का इन्होंने पूरा प्रोसेस किया था, तो उसमें जितने स्टूडेंट का त्रुटि रह गया है फॉर्म में, किन का सिग्नेचर प्रॉब्लम है, किन का फोटो नहीं आया है, तो वैसे स्टूडेंट का लिस्ट जारी किया गया है जिनके फॉर्म में त्रुटि है और उनको सुधार का मौका दिया गया है आपको छः ग्यारह तक, छः नवंबर तक इनको सुधार का मौका दिया गया। इसी तरह तीन ऑब्लिक दो हज़ार बीस वाले एग्जामिनेशन में भी, यानी कि जो वन रक्षी के ForestGaurd के, यही आपको तेरह दिसंबर को प्रस्तावित है, तो उसके एग्जामिनेशन के जितने भी फॉर्म भरे थे तो उनमें जिनकी त्रुटि है उनको भी मौका दिया गया है आपको फॉर्म में त्रुटि सुधार करने का। जिनका फोटो या सिग्नेचर में प्रॉब्लम है तो आप जाइए CSBC की ऑफिशियल वेबसाइट पर वनरक्षी वाले जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने फॉर्म को भरा था, देख लीजिए कहीं उसमें आपका नाम तो नहीं है और उसको सुधार कीजिए, आपको छः ग्यारह तक आपको सुधार का मौका है। अब जरा बात कर लेते हैं आपको CSBC के जो वनरक्षी के एग्जामिनेशन जो तेरह दिसंबर को प्रस्तावित हैं और उस पर जो विवाद चल रहा है उसके संबंध में देखिए, ये आपको जो है आपको बीस नौ यानी कि बीस सितंबर को जारी किया गया था CSBC के अध्यक्ष के द्वारा प्रत्येक जिलाधिकारी को, और वहाँ पे मांग किया गया था कि आपको तेरह दिसंबर को जो है आपको वनरक्षी और आपको बीस दिसंबर को वनपाल की परीक्षा शेड्यूल करने के लिए उनको सेंटर अलॉट किया जाए।
तो चूंकि ये बहुत पहले जारी किया गया था सीएसबीसी के द्वारा, अध्यक्ष के द्वारा आयोग मतलब जितने भी जिला जिलाधिकारी हैं उनसे मांग की गई थी कि आप सेंटर का अलॉटमेंट करें, तो निश्चित रूप से इनको बहुत पहले इसका जवाब मिल गया होगा। हालांकि अभी तक सीएसबीसी के द्वारा ऑफिशियली वेबसाइट पे इस एग्जामिनेशन के बारे में वनरक्षी जो कि आपको तेरह बारह को है और वनपाल जो कि आपको बीस बारह का है, उसके संबंध में नोटिस, ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी किया गया है। इस बात को आप समझिए, अभी तक जो तेरह बारह को एग्जामिनेशन है ऑफिशियली अनाउंस्ड है वो सिर्फ और सिर्फ BSSC इंटरमेंस है। फिर भी जो इसकी एक्सरसाइज है आपको जैसे कि फॉर्म में त्रुटि को सुधारने वाली, वो सब ये दर्शाते हैं कि बहुत जल्द सीएसबीसी के द्वारा भी इन दोनों एग्जामिनेशन का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा इसका ऑफिशियल वेबसाइट पर। लेकिन फिलहाल की स्थिति यही है कि आपको तेरह बारह दो हज़ार बीस को एक ही एग्जामिनेशन प्रस्तावित है और वो है ऑफिशियली मैं बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ आपको BSSC इंटरमेंस। जरा उसके बाद हम लोग कर लें। दोस्तों इस टॉपिक को मैं बहुत ज़्यादा इस पर तवज्जो देना नहीं चाह रहा था, फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट का डिमांड था कि सर बताइए, और वो पूछ रहे थे कि BSSC इंटरमेंस और ForestGaurd तेरह बारह दोनों को होगा, मतलब दोनों एग्जामिनेशन एक ही दिन होगा, बताइए क्या फिर BSSC का डेट आगे बढ़ जाएगा। तो मैंने पहले ही वीडियो में कहा था कि आपको नहीं, BSSC के एग्जामिनेशन डेट आगे नहीं बढ़ेंगे, फिर भी आपके दिमाग में कन्फ्यूजन है तो उसको मैं तथ्यों के आधार पर सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। देखिए, BSSC ने जो तेरह बारह दो हज़ार बीस को एग्जामिनेशन डेट जो घोषित किया है वो किसी और के एग्जामिनेशन डेट को इन्होंने ओवरकम नहीं किया या ओवरटेक नहीं किया है। ये अपने ही एक पूर्व एग्जामिनेशन जो कि आपको उर्दू अनुवादक सहायक थे उसके एग्जामिनेशन जो तेरह बारह को प्रस्तावित थे उसी को आगे बढ़ा करके उसी दिन अपने BSSC इंटरमेंस को प्रस्तावित किया। जरा उसको आप लोग देख लीजिए, उस लेटर को देख लीजिए। जिस दिन BSSC ने उनतीस ग्यारह दो हज़ार बीस वाले एग्जामिनेशन को तेरह बारह दो हज़ार बीस करने के लिए नोटिस जारी किया था, यानी कि BSSC इंटरमेंस को, उसी दिन उन्होंने एक और नोटिस जारी किया था और वो ये था कि उर्दू अनुवादक की लिखित परीक्षा जो पहले तेरह बारह को घोषित की गई थी उसको अपरिहार्य कारणों से आगे बढ़ा दी गई है। इसके बारे में उन्होंने बताया कि इसकी सूचना जल्द आयोग की वेबसाइट पर दिया जाएगा। तो यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ जो तथ्य आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना, उसको समझिए। फ्यूचर BSSC ने जो अपना एग्जामिनेशन फिर से रीशेड्यूल किया है इंटरमेंस का, वो किसी और के एग्जामिनेशन डेट को या सेंटर को इन्होंने ओवरटेक नहीं किया है, ये अपने ही एक एग्जामिनेशन को आगे किया है और उसमें इन्होंने एडजस्ट किया है। तो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण चीज़ समझिए कि इसकी मतलब, इसका मतलब ये होता है कि BSSC तेरह तारीख को हर हाल में एग्जामिनेशन इंटरमेंस वाला करवाएगी, इसमें शक शुबा नहीं है। अब बात उठती है इसी पे कि क्या ForestGaurd का एग्जामिनेशन भी उस दिन हो पाएगा। हालांकि ForestGaurd का अभी तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है, फिर भी यदि ऑफिशियल नोटिस आ भी जाता है तो बिल्कुल संभावना है कि दोनों एग्जामिनेशन एक ही दिन हो जाएं। क्यों? क्योंकि दोनों ही ऑटोनॉमस बॉडी है और दोनों को दोनों एग्जामिनेशन से कोई संबंध नहीं रखता है, ठीक है ना। सीएसबीसी के जो भी एग्जामिनेशन होंगे वो आपको पूरे जिला में होंगे, मतलब बिहार के जितने भी जिला होंगे वहाँ पे होंगे, और आपको BSSC इंटरमेंस होगी वो सिर्फ और सिर्फ पटना में होंगे, ठीक है ना। हालांकि उर्दू अनुवादक वाले परीक्षा में नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत कम है, फिर भी वो एग्जामिनेशन भी पटना में ही होने वाले थे और BSSC इंटरमेंस भी आपको पटना में होने वाले हैं, ठीक है ना। तो लिहाजा BSSC इंटरमेंस के पास ये ऑप्शन है और करवाने का ऑप्शन है और वो करवाएगी, ये मेरा मानना है, ये मेरा अपना पर्सनल असेसमेंट है BSSC कब तक के ट्रैक रिकॉर्ड के आधार पर। फिर भी छात्रों के दिमाग में इस तरह के ख्यालात हैं कि नहीं हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो भी तो देखिए कि यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है कि तेरह बारह दो हज़ार बीस को BSSC इंटरमेंस आयोजित की जाएगी, ठीक है ना। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना, अद्यतन सूचना के बारे में आपको आयोग की वेबसाइट पर अपडेट करने के लिए और अपडेट रहने के लिए बोला जा रहा है। फिर भी छात्रों के दिमाग में कन्फ्यूजन है कि होगा कि नहीं होगा, ForestGaurd खासकर दिमाग में उनके आ रहा है। तो अभी से ये मेरा सलाह है आप लोगों को कि अभी आप ये ना सोचिए कि तेरह को ForestGaurd भी हो रहा है तो कैसे ये होगा नहीं होगा, उसके बारे में आप सोचिए ही नहीं। आप सिर्फ और सिर्फ तेरह बारह को दिमाग में लेकर अपनी तैयारी करें, ठीक है ना। क्योंकि आप यदि फ्यूचर के कंसर्न को लेकर वर्तमान को ख़राब कर रहे हैं, अपनी तैयारी को ख़राब कर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा नुकसान आप अपने साथ कर रहे हैं। रही बात ForestGaurd की, तो ForestGaurd के एग्जामिनेशन हो भी जाता है, ऑफिशियली अनाउंस हो भी जाता है, फिर भी BSSC का जो है एग्जामिनेशन उससे प्रभावित नहीं होगा, इसकी संभावना बहुत ही नेग्लिजिबल है। हालांकि फ्यूचर में क्या होगा नहीं होगा इसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं, बट एज ऑफ now आपको BSSC इंटरमेंस तेरह बारह दो हज़ार बीस को ही प्रस्तावित है। ForestGaurd से इस एग्जाम का संबंध नहीं है, इस चीज़ को आप मान के चलिए, ठीक है ना। और ये एग्जामिनेशन आपको टेक्निकली मैं बात कर रहा हूँ पटना में हो रहे हैं और वो एग्जामिनेशन पूरे जिला भर में हो रहे हैं, तो दोनों अलग अलग चीज़ में एडजस्टमेंट ये टेक्निकली पॉसिबल है। अब मोरली आप बोलिएगा दोनों एग्जामिनेशन कैसे हो सकता है नहीं हो सकता है एक दिन, तो उसकर मैं बहुत ज़्यादा बहस नहीं करना चाहूँगा। मैं सिर्फ BSSC वाले स्टूडेंट से ये मुखातिब होकर कहना चाहूँगा कि आपके एग्जामिनेशन तेरह बारह दो हज़ार बीस को ही एज ऑफ now प्रस्तावित है और इसी के अकॉर्डिंग आपको आगे बढ़ना चाहिए। रह गई बात वैसे स्टूडेंट जो BSSC के कार्यालय जा रहे हैं, इन्हीं बात को रखने के लिए कि उनको एक लिखित में कोई चाहिए कि उनका एग्जामिनेशन उस दिन हो, तो बस मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप वहाँ पे ये डिमांड कीजिए कि आप उनसे कीजिए कि आप तेरह बारह दो हज़ार बीस को जो BSSC इंटरमेंस प्रस्तावित किए हैं उसके एडमिट कार्ड जल्द से जल्द रिलीज करें और एडमिट कार्ड जैसे ही आपको रिलीज हो जाएंगे वो आपके एग्जामिनेशन के डेट को और पुख्ता कर देंगे। फिलहाल मेरा सलाह ये है, मेरा असेसमेंट ये है कि आप लोग बाकी किसी बात को ध्यान में ना रखें और तैयारी तेरह बारह दो हज़ार बीस के अनुसार करें और पूरी मतलब ईमानदारी से करें। बाकी चीज़ों के बारे में यदि आप ज़्यादा सोचते हैं तो आपकी तैयारी प्रभावित होगी, बस इतना आपको कहना है। आगे क्या होगा नहीं होगा ये आप सबको पता चल जाएगा, लेकिन उसके बारे में सोचकर अपने समय को ख़राब करना बहुत ही बेवकूफ़ी होगी। लेकिन मेरा अपना पर्सनल असेसमेंट है कि इस बार आपको तेरह बारह को एग्जामिनेशन होने की प्रबल संभावना है। मैं संभावनाओं की बात इसलिए करता हूं क्योंकि जब तक जो एग्जामिनेशन नहीं हो जाए तब तक वो संभावनाएं ही होते हैं, संभावनाएं रिजल्ट में कन्वर्ट होते हैं। तो आज के वीडियो में इतना।